बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ का विषय हिंदी, आपका पार्ट दो दो है, जिसके जिसका नाम है आपका लहसा की ओर। पाठ का नाम क्या है? लहसा की ओर। और उनके लेखक कौन थे? राहुल सत सांकृत्यायन। तो पहले हम लेखक का परिचय पढ़ते हैं। राहुल सांकृत्यायन का जन्म सन अठारह सौ तिरानवे में उनके ननिहाल गांव पदहा जिला आजमगढ़, उत्तर प्रदेश में हुआ था। उनका पैतृक गांव कनेला था। पैतृक मतलब जहां वो रहते थे वो कौन सा गांव था? कनेला गांव। उनका मूल नाम केदार पांडेय था। क्या नाम था उनका? पहले का नाम केदार पांडेय। उनकी शिक्षा काशी, आगरा और लाहौर में हुई थी। कहाँ कहाँ हुई थी? काशी, आगरा और लाहौर में। सन 1930 में उन्होंने श्रीलंका जाकर बौद्ध धर्म ग्रहण किया था। कहाँ गए थे? श्रीलंका गए थे और बौद्ध धर्म को उन्होंने ग्रहण किया। देखो ये रहा उनका फोटो। तुम तब से उनका नाम राहुल सांकृत्यायन हो गया। राहुल की, राहुल जी पाली, प्राकृत, अप्र, अपभ्रंश, तिब्बती, चीनी, जापानी, रूसी सहित अनेक भाषाओं को जानते थे। उन्हें महापंडित कहा जाता था। क्यों महापंडित कहा जाता था? क्योंकि उनको ये सारी भाषाएं आती थी। सन उन्नीस में उनका देहांत हो गया, उनकी मृत्यु। अब उन्होंने क्या क्या कृतियाँ लिखी? उपन्यास लिखे, कहानी लिखी, आत्मकथा लिखी, यात्रावत लिखा, जीवनी लिखी, आलोचना, शोध, बहुत सारे साहित्य सर्जन है। इतना ही नहीं, उन्होंने ग्रंथ का हिंदी अनुवाद भी किया, जैसे मेरे जीवन की यात्रा छः भाग, दर्शन दिग्दर्शन, बाईसवीं सदी, वोल्गा से गंगा, भागो नहीं दुनिया को बदलो, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। साहित्य के अलावा दर्शन, राजनीति, धर्म, इतिहास, विज्ञान आदि विषय पर भी राहुल जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या लगभग डेढ़ सौ है। राहुल जी ने बहुत ही लघु प्राय सामग्री का, बहुत छोटे छोटे लघु प्राय मतलब थोड़ी सी यात्रावत लेखन में राहुल राहुल जी का स्थान अन्यतम था। यात्रा मतलब यात्रावत मतलब यात्रा जो करते थे। उन्होंने घुमक्कड़ी का शास्त्र रचा और लाभों का विस्तार से वर्णन करते हुए मंजिल के स्थान पर यात्रा को ही घुमक्कड़ का उपदेश बताया। घुमक्कड़ी जीवन मतलब जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर देखो, घूमने पर हमको अलग अलग जगह पर मनोरंजन, ज्ञानवर्धन और अलग अलग अज्ञात स्थानों पर हमको अलग अलग जानकारी मिलती है या नहीं मिलती, उनकी भाषा, उनकी संस्कृति के बारे में। संकलित अंश राहुल जी की प्रथम तिब्बत यात्रा से लिया गया। देखो, प्रथम तिब्बत यात्रा हुई थी जो उन्होंने सन उन्नीस सौ उनतीस से 30 में नेपाल के रास्ते से की थी। उस समय भारतीयों को तिब्बत की यात्रा की अनुमति नहीं थी, इसलिए उन्होंने यह यात्रा एक भीखमंगे के छद्म वेश में की। भीखमंगे मतलब भिखारी के वेश में। इसमें तिब्बत की राजधानी ल्हासा की ओर जाने वाले दुर्गम रास्तों का वर्णन उन्होंने बहुत ही रोचक शैली से किया है। इस यात्रा वृत्तांत में हमें उस समय के तिब्बती समाज के बारे में जानकारी मिलती है। तो ये ल्हासा तिब्बत की राजधानी है, वहाँ पर उन्होंने यात्रा की थी एक भीखमंगे की ओर। तो अब हम पाठ को शुरू करते हैं ल्हासा की ओर।
वह नेपाल से तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता था। देखो ल्हासा का रास्ता कहाँ था? नेपाल से। फरी कलिक पौंड का रास्ता जब नहीं खुला था तो नेपाल से ही तो रास्ता जब नहीं था तो नेपाल से ही, नेपाल ही नहीं, हिंदुस्तान की भी चीज़ें इसी रास्ते से तिब्बत जाया करती थी। यह व्यापारी ही नहीं, सैनिक रास्ता भी था। देखो, व्यापार के साथ साथ यह सैनिक रास्ता भी था। कौन सा? नेपाल से तिब्बत। इसलिए जगह जगह फौजी चौकियों और किले बने हुए थे। फौजी चौकी आपने देखा है ना, बॉर्डर पे होते हैं। <coughs> सॉरी, इनमें कभी चीनी पलटन रहा करती थी। यहाँ पर कौन रहता था? चीनी लोग। आजकल बहुत से फौजी मकान गिर चुके गिर चुके मतलब टूट चुके। दुर्ग के किसी भाग में जहाँ किसानों ने अपना बसेरा बना लिया है, वहाँ घर कुछ आबाद दिखाई देते हैं। दुर्ग मतलब जहाँ ये चौकियाँ थी, वहाँ पर जो किसान है उन्होंने क्या किया, अपना बसेरा मतलब रहने की जगह बनाई है। तो वहाँ लगता है कि आबाद मतलब लोग हैं। ऐसा ही परिकृत एक चीनी किला था, एक चीनी किला था। हम वहाँ चाय पीने के लिए ठहरे। वहाँ पर एक किला था, चीनी किला, वहाँ हम क्या पीने ठहरे? चाय। तिब्बत में यात्रियों के लिए बहुत सी तकलीफ़ें भी है और कुछ आराम की बातें भी। देखो, तिब्बत में अगर यात्री जाते हैं तो उनको कुछ परेशानियाँ, तकलीफ़ें मतलब परेशानियाँ भी होती है और कुछ आराम की बातें भी। वहाँ जाति पाति, छुआछूत का सवाल ही नहीं है और ना ही औरतें पर्दा ही करती है। अब देखो, वहाँ पर ना तो कोई जाति पाति, ना कोई ऊंच नीच, ना छुआछूत या औरतों पर कोई प्रतिबंध नहीं है, पर्दा नहीं करती। बहुत निम्न श्रेणी के भीखमंगों को लोग चोरी के डर से घर के भीतर नहीं आने देते। हाँ भाई, भीख मंगे जो होते हैं भिखारियों को किस डर से? चोरी के डर से अंदर नहीं आने देते। नहीं तो आप बिल्कुल घर के भीतर चले जा सकते हो। नहीं तो आप क्या, अगर अच्छे व्यक्ति हो तो आप कहाँ जा सकते हो? घर के भीतर जा सकते हो। भीतर मतलब अंदर। चाहे आप बिल्कुल अपरिचित हो तब भी घर की बहू सासू को अपनी झोली में से चाय दे सकती है। भले आप अपरिचित हो तो भी बहू है ना, क्या कर सकती है, दे सकती है आपको चाय। वह आपके लिए उसे पका देगी। आप है ना उनको दो चाय की वस्तु तो वो आपके लिए बना देगी। मक्खन और सोडा नमक दे दीजिए। अब देखो इधर मक्खन और सोडा और नमक। वह चाय चौड़ी से कूट कर उसे दूध वाली चाय के रंग में बना के मिट्टी के टोटीदार बर्तन में रख कर आपको दे देगी। अब देखो यहाँ पर एक चाय प्रसिद्ध थी जिसके अंदर थोड़ा सा नमक मिलाया जाता था, मक्खन मिलाया जाता था, मतलब मलाई वाली चाय बनाकर उसको आपने देखा है ना, केटली बोलते हैं जिसको, टोटीदार होता है, आगे से ऐसी टोटी होती है, उसमें डालकर देती थी। यदि बैठक की जगह चूल्हे से दूर है और आपको डर है कि सारा मक्खन आपकी चाय में नहीं पड़ेगा तो आप खुद जाकर चौड़ी में चाय मत कर ला सकते हो, मतलब खुद बनाकर, मत कर मतलब क्या होता है बेटा, खुद बनाकर ला सकते हो। चाय का रंग तैयार हो जाने पर फिर नमक मक्खन डालने की ज़रूरत होती है, मतलब अंतिम में उसके अंदर क्या मिलाया जाता है, मक्खन वाला दूध उसके अंदर मिलाया जाता है।
परिकृतिन चीनी किले से जब हम चलने लगे मतलब वो जो चीनी किला था, वहाँ से जब हम आगे बढ़े तो एक आदमी राहदारी मांगने आया। क्या मांगने आया? राहदारी मतलब भीख मांगने आया। हमने वह दोनों चीटें उसे दे दी और हमने क्या की, हमारे पास जितनी भी चीटें थी उनको दे दी मतलब चाय की ओर। शायद उसी दिन हम धोंकला के पहले के आखिरी गाँव में पहुँच गए। अब वहाँ पर वो नेपाल से, नेपाल के रास्ते जा रहे थे तो वहाँ पर चीनी किले के बाद यहाँ पर क्या आ गया था? धौंटला, धोंगला धोंगला एक गाँव था। यहाँ भी सु, सुमति के जान पहचान के आदमी थे। सुमति कौन था? उनके साथ जाने वाला उनका मित्र। और भीख मंगे रह, रहते ही ठहरने के लिए अच्छी जगह मिली और हम भीख मंगे थे लेकिन फिर भी वो भीख मंगे भिखारी के वेश में रहे थे पर हमको अच्छी जगह मिली। पाँच साल बाद हम इसी रास्ते लौटे थे। कितने साल बाद? पाँच साल बाद। पाँच साल तक वो तिब्बत के अंदर रहे थे। और भीख मंगे नहीं, भीख मंगे की तरह नहीं। एक भद्र यात्री के वेश में घोड़े पर सवार होकर आए थे। देखो, जब गए थे तब हम भिखारी के वेश में गए थे, लेकिन पाँच साल वहाँ रहने के बाद हम किस तरह वहाँ से आए थे? एक भद्र यात्री के वेश में हम वहाँ से यहाँ आए थे। किंतु उस वक्त किसी ने हमें रहने के लिए जगह नहीं दी थी, लेकिन हमको किसी ने भी क्या है, वहाँ रहने के लिए कोई जगह नहीं दी थी। और हम गाँव के एक सबसे गरीब झोपड़े में ठहरे थे। और हम कहाँ ठहरे थे? गाँव का एक झोपड़ा था, गरीब झोपड़ा उसमें। बहुत लोग कुछ लोगों की उस वक्त की मनोवृत्ति पर भी निर्भर करता है। कोई लोग सोचते हैं तो भीख मांगे ऐसे हम इनको नहीं रख सकते हैं ना। खासकर शाम के वक्त छड़ पीकर बहुत कम होश हवास में दुरुस्त रहते हैं मतलब शराब पीकर। अब हमें सबसे विकट डा, डाटा थोंगला पार करना था मतलब अब ये सबसे विकट रास्ता था। डांडे तिब्बत से सबसे खतरे की जगह है। देखो मैंने आपको बोला ना, डांडे क्या है, यहाँ पर खतरे की जगह है। सोलह सत्रह हजार फीट की ऊंचाई पर, कितने ऊँचा है? सोलह सत्रह हजार फीट की ऊंचाई होने के कारण उनके दोनों तरफ़ मीलों तक कोई गाँव गिराव नहीं, मतलब कोई भी गाँव नहीं है, कोई भी वहाँ रहता नहीं है। कहाँ? डांडा। नदियों के मोड़ और पहाड़ों के कोनों के कारण बहुत दूर तक आदमी को देखा नहीं जा सकता। यहाँ पर बहुत सारे पहाड़ है और बहुत सारे नदी के क्या है, मोड़ है। डाकुओं के लिए यह सबसे अच्छी जगह है। अब डाकुओं के लिए क्या है, डाकू कौन होते हैं? जो लुटेरे होते हैं उनके लिए जगह क्यों अच्छी? क्योंकि यहाँ पर क्या है, कोई गाँव गिराव नहीं था। तिब्बत में गाँव में आकर खून हो जाए तब तो खूनी की को सज़ा भी मिल सकती है, लेकिन इस निर्जन स्थान में मरे हुए आदमियों के लिए कोई परवाह नहीं करता। वो क्या बोल रहे हैं, यदि तिब्बत गाँव में कोई खून हो जाए, कोई किसी को मार दे, कोई डाकू किसी को मार दे, तो उसको खून, जो खूनी है उसको उसकी सज़ा मिलेगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं। लेकिन इस निर्जन स्थान पर, निर्जन मतलब जहाँ कोई लोग नहीं है, वहाँ किसी आदमी को कोई मार देवे तो उसकी कोई परवाह नहीं करता है। सरकार खुफिया विभाग और पुलिस पर उतना खर्च नहीं करती। अब खुफिया मतलब है ना, जासूस पर और पुलिस पर उतना खर्च नहीं करती और वहाँ गवाह भी कोई नहीं मिल सकता। अब कौन गवाह होगा ऐसे निर्जन जहाँ पर कोई नहीं है तो कोई गवाही देगा? नहीं देगा। डकैत पहले आदमी को मार डालते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कुछ पैसा है कि नहीं। अब डकैत क्या करते हैं, पहले तो है ना चोरी नहीं करते, डकैती नहीं करते, उससे मांगते नहीं, पहले तो उसको मार देते हैं, उसके बाद उसके जेब में और सब जगह देखते हैं कि भाई उसके पास पैसा है या नहीं। तो पहले पैसा देखना चाहिए, उसके बाद मारना चाहिए। तो ये डकैत क्या करते हैं, पहले मारते हैं उसके बाद देखते हैं। हथियार का कानून न रहने के कारण यहाँ लाठी की तरह लोग पिस्तौल बंदूक लिए फिरते हैं। अब देखो यहाँ पर कोई हथियार का कानून नहीं है, आप पिस्तौल भी रख सकते हो, बंदूक भी रख सकते हो। तो लाठी के जगह वहाँ पर डकैत पिस्तौल और बंदूक रखते थे। डाकू यदि जान से न मारे तो खुद उसे अपने प्राणों का खतरा रहता। वो लोग क्यों लोगों को मार देते थे कि यदि कोई वापस तिब्बत गया तो वो हमारी क्या करेगा, शिकायत करेगा और हमको पुलिस आकर पकड़ जाएगी, इसलिए वो उनको मार देते थे। गांव में हमें मालूम हुआ कि पिछले ही साल थोंडला के पास खून हो गया था। लो अब वो जो थोंगला गांव था उसके पास क्या हो गया, एक व्यक्ति का खून हो गया। शायद खून की हम उतनी परवाह नहीं करते क्योंकि हम भीख मंगे थे। अब हम तो भीख मंगों के भेष में गए थे, इसलिए हम तो इतनी चिंता नहीं करते। जहाँ कहीं वैसी सूरत देखेंगे, टोपी उतार जीभ निकाल, कुची कुची, मतलब कुची कुची का मतलब होता है दया दया, एक पैसा, कहते भीख मांगने लगेंगे। आपने देखा है ना, भिखारी बोलते हैं कि हम पे दया कीजिए, बहुत दिनों से कुछ नहीं खाया, तो हम भी क्या करेंगे, जहाँ ऐसा खतरा लगेगा टोपी को निकाल लेंगे, कुची कुची मतलब दया करो, एक पैसा, ऐसे कहकर भीख मांगेंगे। लेकिन पहाड़ की ऊंची चढ़ाई थी, पीठ पर सामान लाद कर कैसे चलेंगे। अब पहाड़ था, अब उस पर चढ़ाई होती है तो सामान लेके आप चढ़ सकते हो नहीं ना। और अगला पड़ाव सोलह सत्रह मील से कम नहीं था, अब सोलह सत्रह मील उनको चलना था। मैंने सुमति से कहा कि यहाँ से लड़खोर तक के लिए दो घोड़े ले लो, सामान भी रख लेंगे और चढ़े चलेंगे। अब उन्होंने बोला कि लख लखकोडोर के लिए एक कोर के लिए क्या करो, घोड़े ले लो, ठीक है, वहाँ से हम आगे फिर पैदल चलेंगे। दूसरे दिन हम घोड़ों पर सवार होकर ऊपर की ओर चले, ठीक है। अब वो उन्होंने क्या किया, दो घोड़े लिए। अब वो दोनों घोड़े दूसरे दिन उन्होंने क्या किया, घोड़े लिए, घोड़ों पर सवार मतलब बैठकर ऊपर की ओर चले। डांडे के पहिए एक जगह चाय पी और दूसरे के वक्त डांडे के ऊपर जा पहुंचे। जा है ना, डांडे से पहले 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 पहुंचने से पहले उन लोगों ने चाय पी, उसके बाद वो डांडे पहुंच गए।
हम समुद्र तल से सत्रह से हज़ार फीट ऊँचे खड़े थे मतलब पहाड़ों की कलाकों पे। हमारी दक्षिण तरफ़ दक्षिण, ये दक्षिण लिखा है ना, ये दक्षिण है, ओके? दक्षिण तरफ़ पूरब से पश्चिम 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 की ओर हिमालय के हज़ारों श्वेत शिखर चले गए थे मतलब वहाँ क्या थी, सब जगह बर्फ़ ही बर्फ़ थी। भीटे की ओर दिखने वाले पहाड़, दिखने, ठीक है, भीटे की ओर दिखने वाले पहाड़ बिल्कुल नंगे थे। नंगे का मतलब वहाँ पर कुछ भी नहीं था, वहाँ बर्फ़ की सफ़ेदी थी, खाली बर्फ़ था, ना किसी तरह की हरियाली। अब आपको पता है ना, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं, समुद्र तल से ऊंचाई पर, तो हिमालय के पहाड़ों पर क्या होती, बर्फ़ जमी होती, वहाँ आपको कोई हरियाली नहीं दिखाई दे रही थी। तो इन्होंने भी कहा कि वहाँ पर कोई किसी तरह की हरियाली नहीं थी। उत्तर की तरफ़ बहुत कम बर्फ़ वाली चोटियाँ दिखाई दे रही थी। देखो दक्षिण, पश्चिम, पूरब में तो थी, पर उत्तर में कम थी। सर्वोच्च स्थान पर डांडे के देवता का स्थान था। देवता मतलब जो उनके गाँव के लोगों के जो देवता थे, भगवान थे, जो पत्थरों के ढेर, जानवरों के सींगों और रंग बिरंगे कपड़ों की झंडियों से सजाए गए थे उनके देवताओं को। अब हमें बराबर उतराई पर चलना था। अब हमको क्या करना था, उतरना था। चढ़ाई तो कुछ दूर थोड़ी मुश्किल थी, लेकिन उतराई बिल्कुल नहीं। अब उतरते समय तो क्या मुश्किल होगी, कुछ नहीं होगी। शायद दो एक और सवार साथी हमारे साथ चल रहे थे। मेरा घोड़ा कुछ धीमे धीमे चलने लगा। अब उनका घोड़ा थक गया था तो धीरे धीरे चल रहा था। मैंने समझा कि चढ़ाई की थकावट के कारण ऐसा कर रहा है। थकावट मतलब चढ़ाई की, तो वो बेचारा थक गया होगा और उसे मारना नहीं चाहता था, तो मैंने उसको मारा नहीं। धीरे धीरे वह बहुत पिछड़ गया। पिछड़ गया मतलब पीछे रह जाना, पिछड़ना मतलब दूसरे जनों से पीछे। मैं दौकनी वस्तु की तरफ अपने घोड़े पर झूमता हुआ चला जा रहा था। अब ये दूसरी जगह जा जान नहीं पड़ता था कि घोड़ा आगे जा, जा रहा है या पीछे। अब ऐसा लगता था कि घोड़ा आगे चल रहा है या पीछे, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। जब मैं जोर से देखता तो वह और सुस्त पड़ जाता। मैं उसकी तरफ जो ऐसे जोर से बोलता या देखता तो वो और आलसी हो जाता। सुस्त मतलब आलसी। एक जगह दो रास्ते फूट रहे थे। अब आगे से दो रास्ते देखो, जैसे ये है इधर से लेके, जैसे ये एक रास्ता है, अब वो आगे जाकर क्या हो गया, दो रास्तों में एक तरह इस तरह जा रहा था और एक इस तरह वो रास्ता जा रहा था। मैं बाएँ का रास्ता लेकर डेढ़ मील चला गया। वो बाईं तरफ, कौन सी तरफ, बाईं तरफ चले गए। आगे एक घर से पूछने पर पता चला कि लक्कोड़ का रास्ता दाहिने वाला था। कौन सा रास्ता था, ये वाला। वो गलत रास्ते पर चले गए थे। फिर लौटकर उसी को पकड़ा। चार पाँच बजे के करीब मैं गांव से मील भर पर था, मतलब गांव से दूर थे। तो सुमति इंतज़ार करते हुए मिले, तो उनके दोस्त उनका वहां पर उस गांव में इंतज़ार कर रहे थे। मंगोलों का मुंह वैसे ही लाल होता है और अब तो वह पूरे गुस्से में थे। अब मंगोलों मतलब जो लोग होते हैं उनके चेहरा मतलब गुस्से से कैसा हो रहा था, लाल हो रहा था, और उनको ऊपर से बहुत गुस्सा आ रहा था। अब तो वह पूरे गुस्से में थे। उन्होंने कहा, मैंने दो टोकरी कंडे फूक डाले तीन तीन बार चाय को गर्म किया। मतलब दो टोकरी कंडे मतलब जो टोकरी होती है, कंडे आपको पता है ना, गोबर से बनते हैं कंडे, वो फूक डाले। फूक डालने का मतलब होता है यहाँ पर जलाए। मैंने तीन से चार बार चाय गर्म की। मैंने बहुत नरमी से जवाब दिया, लेकिन मेरा कसूर नहीं है मित्र। अब उन्होंने आराम से जवाब दिया, मेरा कसूर नहीं है। देख नहीं रहे हो कैसे घोड़ा मुझे मिला है, कैसा घोड़ा मुझे मिला है जो बहुत धीरे धीरे चलता है। मैं तो रात तक पहुँचने की उम्मीद रखता था। खैर, सुमति को जितनी जल्दी गुस्सा आता था, उतनी जल्दी वह ठंडा भी हो जाता था। मतलब जितना जल्दी उसको गुस्सा आ रहा था कि तेरे वजह से मैंने इतना किया, चाय गर्म की, लेकिन थोड़े टाइम में वो क्या, उसका गुस्सा शांत हो गया। लड़कोर में वह एक अच्छी जगह पर ठहरे थे। यहाँ भी उनके अच्छे यजमान थे। यजमान मतलब उनके जान पहचान वाले थे। पही पहले चाय सित्तू खाया, चाय के साथ सित्तू एक तरह का खाने की चीज़ें खाया। रात को गर, गर्मा गर्म थुक्का मिला, मतलब खाने की चीज़ उनको रात को मिली। अब हम तिडरी के विशाल मैदान में थे। देखो वो पहाड़ों पर गए, वहाँ से वो वेस्ट मैदान में आए। जो पहाड़ों से गिरा टापू सा मालूम होता था। किसकी तरह पहाड़ों से गिरा कैसा मालूम होता था? टापू सा मालूम होता था, जिसमें दूर तक छोटी सी पहाड़ी मैदान के भीतर दिखाई देती थी। मतलब टापू था, चारों तरफ क्या थे? पहाड़ थे और बीच में छोटा सा मैदान था। उसी पहाड़ी का नाम है तिडरी समाधि गिरी, उसका नाम था। आसपास के गांव में भी सुमति के कितने भी यजमान थे। यजमान मतलब जान पहचान वाले थे। किसके? सुमति के। कपड़े की पतली पतली चीरी बत्तियों के गड़े खत्म नहीं हो सकते थे, क्योंकि बोध गया से लाए कपड़ों के खत्म हो जाने पर किसी कपड़े से बोध गया का डंडा बांध लेते। ठीक है, अब तो बोध गया, ठीक है, जो बोध गया है उसके कपड़े खत्म हो जाने पर डंडा आप देखते हो ना, जिसके ऊपर जिसको हम मशाल कहते हैं, वो लेकर चलते हैं। वह अपने यजमानों के पास जाना चाहते थे। मैंने सोचा यह तो हफ्ता भर उधर ही लगा देंगे। कौन सुमति अपने यजमान के पास जाना चाहते थे। मैंने उनसे कहा कि जिस गांव में ठहरे हो उसमें भले ही डंडे बांट दो, मगर आसपास के गांव में मत जाओ। इसके लिए मैं तुम्हें ल्हासा पहुंच कर रुपए दे दूंगा। ऐसा किसने कहा? सुमति से उन्होंने कहा। किसने? हमारे राहुल सांकृत्यायन ने कहा कि ये जो डंडे अब ये सारे ख़त्म तो नहीं होंगे, तो हम आसपास गांव में ना जाकर क्या करें, इनको यहीं पर भेज दें। सुमति ने स्वीकार किया। दूसरे दिन हमने भरिया ढूंढने की कोशिश की, लेकिन कोई ना मिला। सवेरे ही चल दिए होते तो अच्छा था, लेकिन अब 10-11 बजे की तेज धूप में चलना पड़ रहा है। सुबह उनको कोई मिला ही नहीं। तिब्बत की धूप भी बहुत कड़ी मालूम होती है। यद्यपि थोड़े से ही मोटे कपड़े से सिर को ढक ले, अब ढका मोटे कपड़े से तो गर्मी खत्म हो गई है ना। गर्मी से बचने के लिए हम भी क्या करते हैं, अपने सिर पर कपड़ा डालते या नहीं डालते, बाहर जाते तो टोपी पहनते।
आप दो बजे सूरज की ओर मुँह कर कर चले तो ललाट धूप से जल रहा है। मतलब ललाट क्या होता है, ये अपना जो सिर का ऊपर का भाग होता है वो जल जाता है, पीछे का कंधा बर्फ हो रहा है। फिर हमने पीठ पर अपनी अपनी चीज़ें ला दी, डड्डा हाथ में लिया और चल पड़े। यद्यपि सुमति के परिचित तिडरी में भी थे, लेकिन वह एक और यजमान से मिलना चाहते थे, उनको एक और यजमान से मिलना था, इसलिए आदमी मिलने का बहाना कर शेखर विहार की ओर चलने को कहा। कहाँ चलने को कहा? शेखर विहार की ओर। तिब्बत की जमीन बहुत अधिक छोटे बड़े जागीरदारों में बटी थी। जागीरदार मतलब वो मालिक उनके। इन जा, जागीरों का बहुत ज़्यादा हिस्सा मठों में था। देखो विहार का मतलब क्या होता है, बौद्ध जो मठ होते हैं। अपनी अपनी जागीर में हर एक जागीरदार कुछ खेती खुद भी करता था, इसलिए मजदूर बेकार भी मिल जाते थे। खेती का इंतज़ाम देखने के लिए वहाँ कोई भिक्षु भेजा जाता था। जो भिक्षु होते हैं ना इनके बौद्ध के, उनको जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं था। शेखर की खेती के मुखिया भिक्षु बड़े भद्र पुरुष थे। वह बहुत प्रेम से मिले। वो हमसे क्या मिले? बहुत प्रेम से। हालाँकि उस वक्त मेरा भेष ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। यहाँ एक अच्छा मंदिर है जिसमें अब देखो बुद्ध वचन अनुवाद है, कंचूर बुद्ध वचन की हस्तलिखित 103 पोथियां रखी हुई थी। कितनी थी? 103 पोथियां। मेरा मेरा आसन वहीं भी वहीं लगा जहाँ वो किताबें थी। वह बड़े मोटे कागज पर अच्छे अक्षरों में लिखी थी। एक एक पोथी पंद्रह पंद्रह सेर से कम नहीं रही होगी, मतलब पंद्रह पंद्रह सेर मोटी थी। सुमति ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के बारे में पूछा। मैं अब पुस्तकों के भीतर था। क्यों? क्योंकि उन्होंने बौद्ध शिक्षा प्राप्त की थी तो उनको अभी और कुछ जानना था, इसलिए मैंने उनसे कहा, कहने के लिए कह दिया। दूसरे दिन वह गए। मैंने समझा था दो तीन दिन लगेंगे, लेकिन वह उसी दिन दोपहर बाद चले आएँगे, मतलब उसी दिन आ जाएँगे। क्यों? क्योंकि उनको वो पुस्तकें पढ़नी थी। तिडरी गांव वहाँ से बहुत दूर नहीं था। हमने अपना अपना सामान पीठ पर उठाया और भिक्षु नमसे से विदाई लेकर वहाँ से चल पड़े। तो आपने देखा कि कैसे राहुल सांकृत्यायन गए, उन्होंने क्या क्या देखा, क्या क्या किया, उसको अपनी यात्रा व्रत के अंदर लिखा, जिसका नाम क्या था, ल्हासा की ओर। तो आपको समझ में आया? धन्यवाद बच्चों।